जब कहीं आपने उनकी बातों पर भरोसा तो नहीं किया?
नहीं छोटी माँ, बिल्कुल नहीं। हमें आप पर पूरा विश्वास है, आप ऐसा कर ही नहीं सकती हमारे साथ। वैसे छोटी माँ, आपके कक्ष में आकर बात करने से भी कोई लाभ नहीं हुआ।
क्यों?
कोई तो है यहाँ पर जो छिप छिप कर हमारी बातें सुन रहा है।
हमारे कक्ष में कौन हो सकता है जब?
ये देखिए, हमारे नटखट से देवर जी इस शैया के पीछे छुपे हुए थे। देवर जी इस तरह छिप छिप कर किसी की बातें नहीं सुनते, बुरी बात। क्षमा मांगिए। अरे मांगिए क्षमा, ऐसे क्या देख रहे हैं आप? भाभी जी की बात नहीं टाला करते, क्षमा मांगिए।
क्षमा चाहते हैं।
ये हुई ना संस्कारों वाली बात। छोटी माँ, आज्ञा दीजिए।
देखा कुंवर जगमाल, बिल्कुल जयवंता बाई की परछाई है।
ये तो उनसे भी खतरनाक है। जयवंता बाई नहीं, ये दूसरी धीर बाई जी है।
वैसे एक बात कहें कुंवर प्रताप।
जी दाजीराज।
हाकिम खान का मैत्री आग्रह ठुकरा कर आपने अच्छा नहीं किया, विशेष रूप से तब जब ग्वालियर संकट इतने उबाल पर हो।
बैरम खान, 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 बैरम खान।
शुक्रिया, लेकिन एक बात याद रखिए आप आप लोग, ग्वालियर पर हमारी ये जीत तब तक मुकम्मल नहीं होगी जब तक हमारी कैद से भाग निकले उस भगोड़े राजा राम शाह तनवर और उसके बेटे को गिरफ्तार ना कर लिया जाए। तो हर सिमत ये खबर फैला दी जाए कि राजपुताने में जिसने भी इन दोनों बाप बेटों को पनाह देने की जुर्रत की तो उसे शहंशाह हिंद जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के खिलाफ दुश्मनी का ऐलान समझा जाएगा।
बैरम खान, बैरम खान।
काश काश के हम भी बैरम खान की तरह हाथों में तलवार थाम सकते, तो हो सकता है कि हमें भी जलाल और तमाम मुगलिया फौज की तरफ से इसी तरह से इज्जत अफजाई करवाने का मौका मिल जाता।
विश्वास करें, हाकिम खान से मित्रता करने की इच्छा हमें भी उससे कम नहीं, पर हम उसके पहले एक ठोस आधार का निर्माण कर लेना चाहते हैं।
ठीक है कुंवर प्रताप, जैसा आप ठीक समझे। और वैसे भी अब आप बच्चे तो रह नहीं गए हैं कि हम और आपकी रानी मां आपको हर बात समझाते रहे। कुंवर प्रताप, वैसे एक बात बताइए, बिजोलिया में आपका गौना कैसा रहा?
छोटी मां ने बहुत उत्साह दिखाया गौने में, बहुत मन भी दिखाया उन्होंने।
वैसे वीर बाई जी बहुत शांतिपूर्वक अपने कर्तव्य निर्वाह कर लेती हैं, इसलिए मन ही मन उनके प्रति बहुत आदर अनुभव करते हैं।
जी।
एक और बात बताएं कुंवर प्रताप, उनके मन में अजबदे के प्रति बहुत स्नेह है।
अजीत, हमें लगता है कि हमें उन्हें जाके धन्यवाद कहना चाहिए।
अभी अचानक?
रानियां भी तो अचानक छोड़कर गई हमें। आज तक अपनी मन की बात नहीं कह पाने का दंश झेल रहे हैं।
ठीक है कुंवर प्रताप, चलिए।
कमाल है, शहंशाह के पास हमसे मिलने का वक्त नहीं है। हमसे? चलिए छोड़िए, हमें नहीं चाहिए हमें तारीफ के चार अल्फाज, कोई बात नहीं। लेकिन हमारी हमारी ये फौज जिन्होंने अपनी जान की बाजी लगाकर, अपने खून में नहाकर ग्वालियर पे फतेह हासिल की, कम से कम शहंशाह को इन्हें तो फतेह की मुबारकबाद में दो अल्फाज बोलने चाहिए। घंटों से इंतजार कर रहे हैं सब, घंटों से।
पता है जलाल, ग्वालियर फतेह के बाद कितनी तारीफें हो रही हैं बैरम खान की तमाम फौज और महाशरे में। नहीं, हम ये नहीं कहते कि वो इन तारीफों के हकदार नहीं हैं। जब बैरम खान की तारीफ आपके जाहो जलाल के बराबर आ जाए तो तो ठीक नहीं है। ऐसा नहीं लगता आपको क्या?
अगर मैदान जंग में pratap के साथ कभी तेरा आमने सामने वाला मुकाबला हुआ तो मारा जाएगा।
उठ, वार कर मुझ पर। उठ! हम निहत्तों पर वार नहीं करते।
होश में आइए जलाल, ये क्या कुफ्र बोल रहे हैं आप? दूसरा मौका देना तो कभी भी आपकी फितरत में मौजूद नहीं था। हो क्या गया आपको?
खामोश!
नहीं जलाल, ये आप नहीं हैं, किसी और का वजूद आपकी रूह पर नाजिल हो रहा है।
हम राजपूत हैं, निहत्तों पर वार नहीं करते।
ये हमें क्या हो रहा है? हम हम उसकी तरह कैसे सोच सकते हैं? हम कैसे?
किसकी तरह जलाल? किसके असरात परेशान कर रहे हैं आपको?
नहीं, हम वो नहीं हैं, हम वो नहीं हैं, हम हम हैं, हम हम हैं, हम हम हैं, हम हैं।
क्या आपने उनको ये बता दिया कि कि हमने आपको बोला वो आपको मारना चाहती है?
हाँ, बता तो रहे हैं हम, बोल दिया हमने उन्हें।
ये भगवान, अब वे जान गई हैं कि दो लोग उनका रहस्य जान चुके हैं और सारा सारा दोष वो हम पे मढ़ देगी।
दो लोग? दूसरा और कौन जानता है इस बारे में?
मान मान मान।
क्या मानकंवर जानती है ये सब?
अब धीरबाई जी के हाथों हमारी मृत्यु निश्चित है।
ऐसा कुछ नहीं होगा, छोटी माँ आपको हाथ तक नहीं लगा सकती।
वो वो कैसे?
बड़ी गहरी चाल खेल गई अजब दे। हमें अपना संदेह बताकर गई है कि या तो हम वीरबाई जी को इस महल से बाहर निकालवा देंगे या फिर राणा जी से मृत्यु दंड दिलवाएंगे। अर्थात यदि अब हम वीरबाई जी के विरुद्ध कुछ भी करेंगे तो बात पलटकर हम पर आ जाएगी। इस समय कुछ भी करने का अर्थ यही है कि हम ये साबित कर देंगे कि हमने अजबदे के विरुद्ध षड्यंत्र रचे हैं। नहीं धीरबाई जी, कुछ और सोचें आप।
यदि आपको खरोच भी आई ना तो आप जानती है क्या होगा? सारा दोष उन्हीं पे आने वाला है। इसीलिए हम कह रहे हैं आपसे कि वे आपके विरुद्ध कोई भी साहस नहीं कर सकती, बल्कि वे तो दिन रात ईश्वर से यही प्रार्थना कर रही होगी कि आप सुरक्षित है भी या नहीं। देख लीजिएगा।
हाँ, आप ठीक कह रही हैं। हमने तो हमने तो ऐसा सोचा ही नहीं।
आपने नहीं सोचा, परंतु यहाँ आते समय मार्ग में हमने इस विषय के ऊपर बहुत सोचा छोटी माँ, और हमें लगता है कि यही सबसे अच्छा विकल्प है कि हम रानी माँ को सब कुछ साफ साफ बता दें।
क्या बोल दिया आपने रानी माँ से?
हमने पूछा क्या कहा आपने रानी मां से?
कुछ नहीं कुंवर प्रताप, वो हम दोनों तो यूं ही सा, साधारण दैनिक बातें कर रहे थे।
कोई आवश्यकता नहीं अजबदे का बचाव करने की। अजबदे, क्या कहा आपने रानी मां से?
हमने कहा ना कुंवर प्रताप, वो अजबदे और धीरबाई जी बहुत दिनों के बाद मिली है ना, तो बिजोलिया की बातें बता रही थी हमें।
हमने उन्हें ये बताया कि जो गौने में लड्डू हमें खाना था, माँ ने उसमें विष मिलाने का सारा दोष छोटी माँ पर लगा दिया था।
तो आपने रानी मां को बता दिया कि आप जानती थी? क्योंकि आपने तो दुस्साहस साहस
एक क्षण रुकिए कुंवर प्रताप, आप आप जानते थे इस बारे में, फिर भी आपने कुछ नहीं कहा।
क्योंकि इस बात का औचित्य नहीं है छोटी मां। महत्वपूर्ण बात यह है कि आप सबने मिलकर रानी मां के मन को ठेस पहुंचाई है। मान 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 मान
दादा भाई,
मान। रानी मां क्षमा चाहते हैं, आपके आगे बिना आपके कक्ष में चले आए।
क्या बात है कुंवर प्रताप, आप इतने अशांत क्यों दिख रहे हैं? हमसे कोई भूल हुई क्या? यदि हमसे भूल हुई है तो हम क्षमा मांगते हैं आपसे।
नहीं रानी मां, नहीं। अगर यहां किसी को भी क्षमा मांगनी है तो वो मान कंवर है। हमने कहा था ना आपसे कि कोई भी मां अपने संतान के बारे में अहित नहीं सोच सकती। कहा था कि नहीं आपसे हमने? फिर भी आपने अपनी काल्पनिक शंकाएं अजबदे और छोटी मां को बता दी।
कैसी काल्पनिक शंका है कुंवर प्रताप?
कैसे कहें आपसे, बात बहुत ऊंची है, किस मुख से कहें आपसे, हम हम नहीं कह पाएंगे।
यदि आप नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा कुंवर प्रताप? किसी को तो बताना पड़ेगा। मान, आप बताइए,
हमने ये कहा था कि आप अजबदे भाभी जी के लड्डू में विष मिलवाना चाहती हैं।
पागल तो नहीं हो गई हैं आप? अपनी ही रानी माँ के विरुद्ध अफवाहें फैला रही हैं। अरे क्या कुछ नहीं किया रानी माँ ने हमारे लिए।
हम भाई जगमाल के एक एक शब्द से सहमत हैं, एक एक शब्द से। मान कंवर, रानी मां से क्षमा मांगे इसी क्षण।
हमें क्षमा कर दीजिए रानी माँ,
और आप, आपकी बारी है जब थे। मान कंवर, क्षमा मांगी रानी मां से इसी क्षण।
हमें क्षमा कर दीजिए रानी माँ।
और आप, आपकी बारी है जब थे। आपको समझना चाहिए था कितना संवेदनशील हो सकता है यह विषय। फिर भी फिर भी आपने इस विषय पर बात की। हमने कहा था ना आपसे।
हमें क्षमा कर दीजिए छोटी माँ।
आप क्यों हमें लज्जित कर रही हैं अजबदे? हमें लगता है कि हमारी ममता में कोई खोट रह गई होगी, कोई कमी रह गई होगी जो आज हमारे बच्चे हमारे बारे में ऐसा सोच रहे हैं। जिन्हें हम अपने प्राण से अधिक प्रेम करते हैं, उनके जीवन में हम विष मिलाएंगे।
और अब हम आपसे क्षमा मांगते हैं रानी मां जी, हमारी भी भूल है, हमने भी आपकी ममता पर संदेह किया। अगर आपको ऐसा लगता है तो तो ये लीजिए, हमारा सर धड़ से अलग कर दीजिए। आप पर संशय करने के बजाय आपके हाथों मरना पसंद करेंगे। यदि आपको रत्ती भर भी संदेह है हमारी बातों पर तो उड़ा दीजिए हमारी गर्दन, उड़ा दीजिए रानी। तो ये लीजिए, हमारा सर धड़ से अलग कर दीजिए। आप पर संशय करने के बजाय आपके हाथों मरना पसंद करेंगे। यदि आपको रत्ती भर भी संदेह है हमारी बातों पर तो उड़ा दीजिए हमारी गर्दन।
आपकी जगह हमारे चरणों में नहीं, हमारे हृदय में है कुंवर प्रताप। यदि हमने आपके प्रेम पर संदेह कर लिया ना कुंवर प्रताप, तो जीवन में सारे संबंधों से विश्वास उठ जाएगा, अपने आप से भी विश्वास उठ जाएगा।
हे भगवान, यही यही तो हम नहीं देख पाते थे बिजौलिया में। ये त्याग और विश्वास के उदाहरण जो सिर्फ इसी महल में देखने के लिए मिल सकते हैं। हम भगवान का कोटि कोटि धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने हमें ऐसे त्याग और विश्वास भरे परिवार का अंग बनने का अवसर दिया। आपको नहीं लगता कि हमें दाजीराज को सब कुछ सच सच बता देना चाहिए?
नहीं अजब थे, नहीं। दाजीराज को हमें इन बातों से दूर रखना चाहिए। उनके पास इससे बड़ी समस्या है, मुगलों की।
शहंशाह, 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 हमें आपसे कुछ बात करनी है। शहंशाह, शहंशाह, वो ग्वालियर।
अंतर मन की चाह यही, तुम हो जहाँ मेरी राह वही। जो है मेरा सब अर्पण तुमको, व्याकुल नैना है दर्शन को। भाव में स्वर में तुम ही तो हो, आठों पहर में तुम ही तो हो।
दादा भाई क्यों नहीं आए अब तक?
दादा भाई बाद में खा लेंगे। हुँ?
बाद में मतलब कब? हम तो उनके खाने के बाद ही खाते हैं ना सदा।
फिर तो आपको आज भूखा ही रहना पड़ेगा।
अरे वाह, हम क्यों रहेंगे भूखा?
अब अजबदे भाभी जी आ गई है ना अब।
तो अजबदे भाभी जी आई हैं, इसका मतलब दादा भाई भूखे रहेंगे अब।
चांद, वो अजबदे भाभी जी के साथ खा लेंगे। हुँ?
मान, आप अपने दादा भाई को खाना परोसिए, हम अभी आते हैं।
रानी माँ,
कुंवर प्रताप, आपके दाजीराज आपके वहां ना होने से क्रोधित हो रहे हैं। वे प्रतीक्षा कर रहे हैं भोजन पे।
पर हमने दाजीराज से कह दिया था कि हम भोजन के लिए नहीं आ रहे हैं।
अच्छा, तो हो सकता है किसी और बात से उनका मन अशांत हो। हमें लगा कि आपके ना होने के कारण। वैसे कहाँ जा रहे थे आप?
जी हम।
छोटी माँ, ये कैसा प्रश्न है छोटी माँ? अपने कक्ष में वे अपनी पत्नी से ही तो मिलने जा रहे हैं, है ना कुंवर प्रताप?
यदि ऐसी बात है अजबदे, तो हम आपसे कह दें कि पति पत्नी का पहला मिलन बहुत ही महत्वपूर्ण संस्कार होता है। उसके लिए हमें मुहूर्त निकालना पड़ता है। चलिए कुंवर प्रताप।
छोटी माँ, आप भूल गई, इस महल के सौ वर्षों का पंचांग हमने ही निकाल कर भिजवाया था उपहार में, तो फिर हम मुहूर्त को कैसे भूल सकते हैं? फिर भी सतर्कतावश हमने पंडित चक्रपाणि मिश्र जी से आज ही बात की थी इसी विषय पर, और उनका भी यही मत है कि ये मुहूर्त सर्वोत्तम मुहूर्त है।
ऐसी बात है अजब दे तो फिर सारे ग्रह सारे नक्षत्र आपके साथ है ना। आप जाए कुंवर प्रताप, आपके दाजीराज को आपके बिना भोजन करने की आदत पड़ जाएगी।
नहीं रानी माँ, वो
कौन हो तुम? अपना परिचय दो, अन्यथा मौत के घाट उतार देंगे हम।
हम ग्वालियर नरेश रामशाह तंवर हैं और ये हैं हमारे सुपुत्र। हमें अभी के अभी राणा Uday Singh से मिलना है।
कदाचित हमने आपको यहाँ पर रोकने के लिए बोलकर हमारी लाज और शील की सीमाओं का अतिक्रमण किया है और हमें इसका खेद है, इसीलिए हम आपसे क्षमा मांगते हैं। हमने जो कुछ भी कहा, क्या आप उसे भुला सकते हैं? हम जानते हैं कि हमसे भूल हुई है। हम सोने जा रहे हैं।
रानी माँ के सामने जो आपने कहा, माना वो आपकी भूल थी, किंतु ये सब तैयारियां क्या इन्हें भी अपनी भूल कहेंगी?
ये सब तो बस हमने सोचा कक्ष को थोड़ा सजा दे। कुंवर।
और कोई बहाना बनाने की आवश्यकता नहीं है। और कितने बहाने बनाएंगे आप अपने प्रेम को छिपाने के लिए? हम्म,
हमें डर लगता है कि कहीं आप हमें पागल ना समझे।
वो तो आप हैं।
मैं ही तो हूँ, बस मैं ही तो हूँ, पास तुम्हारे मैं ही तो हूँ, साथ तुम्हारे मैं ही तो हूँ। आस में मैं और सांस में मैं, विश्वास में मैं ही हूँ।
हमें घबराहट हो रही है।
अच्छा, जब रानी माँ से तर्क कर रही थी तब तो हमें लगा नहीं कि अब घबरा भी सकती हैं। आपातकालीन दरबार के लिए घंटनाद हुआ है, हमें जाना होगा।
कुछ पता चला कि ग्वालियर का राजा और उसका बेटा कहां छुपे हैं?
नहीं हुजूर।
कहां चले गए ये दोनों? जब तक ये दोनों बाप बेटे नहीं मिल जाते, शहंशाह की नजर में तो हमारी ये जीत अधूरी रहेगी।
पर हुजूर, ग्वालियर पे आपकी शानदार फतेह के बाद राजपूताना में ऐसा कौन जो हमारे दुश्मनों को पनाह देने की जरूरत कर सकता है?
आप सभी अपना स्थान ग्रहण करें।
कहिए ग्वालियर नरेश, क्या कहना चाहते हैं आप?
राजनीतिक शरण के लिए अब हमारे सामने चित्तौड़ ही एक आशा की अंतिम किरण है Uday Singh जी। समस्त राजपूताने ने मुगलों के भय से हमें निराश होकर लौटा दिया है। अब आप भी अपना निर्णय सुना दें।
राजीराज, हमें लगता है कि ग्वालियर नरेश और उनके पुत्र को हमें राजनीतिक शरण देनी चाहिए।
पर हुजूर, अगर मेवाड़ ने उन दोनों को पनाह दे दी तो?
अगर मेवाड़ ने उन दोनों को पनाह देने की जुर्रत की है तो इसका मतलब है हमें जंग के लिए सरेआम दावत। वैसे मुगलों के दुश्मनों को पनाह देने की ये बेवकूफी इस वक्त मेवाड़ के अलावा इस मुल्क की और कोई रियासत नहीं कर सकती। हमें फौरन ग्वालियर के राजा और उसके बेटे की तलाश में चित्तौड़ की तरफ निकलना पड़ेगा। हमारे जाने की मुकम्मल तैयारियां की जाएं, फौरन।
राणा जी, बाबूजीराज प्रताप शूरवीर हैं और निर्भीक भी, किंतु एक सत्य यह भी है कि जीवन में इस समय बाबूजीराज युवा है और एक वीर युवा कभी कभी जीवन में भावनावश निर्णय ले लेता है और हमारे मत में बाबूजीराज ने इस परिस्थिति में कुछ ऐसा ही किया है। बाबूजीराज, आपकी और इस समस्त मेवाड़ की सुरक्षा का उत्तरदायित्व हम पर है, इसलिए जब जब प्रश्न आपकी और मेवाड़ की सुरक्षा का आता है तो हम कटु से कटु सत्य बोलने से भी नहीं चूकते। हम आपकी ग्वालियर नरेश को बचाने की मंशा को मानते हैं, किंतु इस समय यदि हमने ग्वालियर नरेश को राजनैतिक संरक्षण दे दिया तो एक ऐसे संकट को मोल लेना होगा जिसके लिए राणा जी, जिसके लिए मेवाड़ इस समय तैयार नहीं है।
रावत जी, चाहे जितना भी संकट क्यों ना हो, शरणागत को शरण देने में हमें पीछे नहीं हटना चाहिए।
निसंदेह हम मानते हैं कि महल में आए हुए अतिथि का सत्कार करना चाहिए, किंतु इस समय
तो क्या रावत जी, इस संदर्भ से आने वाले सभी संभावित संकटों से हम भली भांति परिचित हैं। इस संकट की घड़ी में यदि हमने इन्हें सुरक्षा प्रदान नहीं की, इनका साथ नहीं दिया, तो याद रखिएगा एक दिन ऐसा आएगा जब मुगल हमारी समस्त मातृभूमि पर अधिकार जमा लेंगे।
दाजीराज, आप ही बोलिए, क्या इस संकट की घड़ी में मात्र अपने निजी स्वार्थ के लिए हम अपनी पहचान छोड़ देंगे? यही तो समय है सारे राजपुताने को संदेश देने का कि हमें मिलकर रहना है, एकजुट होकर रहना है, चाहे शत्रु जितना ही बड़ा क्यों ना हो। दाजीराज, आपका सम्मान करते हुए पूरी विनम्रता से हम यह कहेंगे कि यह समय जो है और निर्णय का नहीं बल्कि ठोस निर्णय लेने का है।
क्षमा चाहते हैं दाजीराज, परंतु दादा भाई हम आपकी इस बात से सहमत नहीं है। मतलब यदि दाजीराज चुप है तो इसका अर्थ यह है कि वो कुछ सोच रहे हैं, और यदि दाजीराज किसी भी निर्णय को लेने के लिए समय ले रहे हैं, उसमें आप उन पे दबाव कैसे डाल सकते हैं? बल्कि हम तो।
बस कुंवर जगमाल, बस। ग्वालियर नरेश रामशाह तंवर जी, आप देख सकते हैं कि इस निर्णय को लेकर हमारे दरबार में ही नहीं बल्कि हमारे परिवार में भी भिन्न भिन्न स्वर उठ रहे हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि निर्णय लेने के लिए आप हमें समय दें, आज रात का समय। इसलिए तब तक आप हमारे राजकीय विश्राम गृह में जाकर विश्राम करें।
धन्यवाद महाराज।
शुभ रात्रि।
शुभ रात्रि महाराज।
रावत जी।
हे भगवान, चल गई हमारी बात। अरे दरबार में दादा भाई की बात काट दी हमने। जय हो कुंवर जगमाल की जय हो।
पता है आपको जीवन में अधिक हमने क्या किया है? कुंवर प्रताप की प्रतीक्षा।
वो आप आए नहीं थे ना, तो समय काटने के लिए हम फूलों के साथ।
हम हर समय ऐसा नहीं करते।
अगर ग्वालियर नरेश और उनके बेटे को मेवाड़ ने पनाह नहीं दी तो राजपुताने में कोई और राज्य भी उन्हें पनाह नहीं देगा। राजीराज ऐसा तो होने नहीं दे सकते।
ये बिल्कुल सही नहीं है।
हाँ, आपकी बात से सहमत है, ये बिल्कुल ठीक नहीं है।
कुंवर प्रताप, आपको नहीं लगता आप कुछ भूल रहे हैं?
हमें भी लगता है हम कुछ भूल रहे हैं। अपना कर्तव्य, दूसरों के लिए अपनी सहानुभूति।
क्या
मतलब क्यों हम राजनीतिक कारणों के नाम पे स्वयं को सुरक्षित रखने के लिए अपने कर्तव्य भुला देते हैं।
आप क्या कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा।
हमें भी दरबार में सबके स्वर नहीं समझ आ रहे थे, इसलिए हमने दाजीराज के सामने अपनी बात को रखने का प्रयास किया। लगता है रात भर उनके निर्णय की प्रतीक्षा करनी होगी। आप क्यों जाग रही हैं अब तक? आप सोई क्यों नहीं?
ऐसे ही फूलों से बात करने का जी कर रहा था, इसीलिए अब तक जगे थे।
चलिए, बहुत रात हो चुकी है, चलिए आइए सो जाइए।
ठीक है, हम सो जाते हैं और आप भी सो जाइएगा। नहीं नहीं, आप रात भर ना राजनीतिक मंत्रणा के बारे में सोचते रहना, ठीक है? कौन?
अजब दे, क्या बात है, सब ठीक है ना?
पता नहीं, हमें ऐसा लगा जैसे खिड़की पर कोई तो था, पर हमने अब खिड़की बंद कर दी है। आप चिंता मत कीजिए, हम बिल्कुल ठीक है।
कुंवर जी, कुंवर जी, कुंवर जी, क्या कहा राणा जी ने? आपको अपमानित किया ना, इसलिए हम आपको रोकने का प्रयास कर रहे थे।
अपना एक पैर ऊपर कीजिए।
कुंवर जी, हम तो बस।
हमने कहा अपना एक पैर ऊपर कीजिए।
जी।
और ऊपर।
जी।
अब आप पूरी रात इसी स्थान पे ऐसे ही खड़े रहेंगे। और याद रखिए धमन सिंह जी, आज के बाद हमें बिना मांगे कोई सलाह मत दीजिएगा। और ये पैर पूरी रात नीचे नहीं आना चाहिए, समझ गए?
कुंवर जी, कुंवर जी।
सारी रात सोते सोते बितानी पड़ी है जब तक।
अजब दे, अजब दे,
लगता है वो जग गए।
हमें तैयार होना है दरबार जाने के लिए।
हम आपकी कुछ सहायता कर दें? आपके लिए स्नान का जल आदि?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, अवश्य।
छोटी माँ, हमें रात सोते सोते नहीं, जगते जगते ही बितानी पड़ी। हम कुंवर प्रताप के लिए स्नान की व्यवस्था कर कर आते हैं।
अजब दे, इतने साधारण नित्य कर्म को भी आप इतना कलात्मक और पता नहीं क्या क्या बना रही हैं।
हम आपके हर दिन को एक अनूठा अनुभव ही तो बनाने आए हैं यहाँ पर। लीजिए कुंवर प्रताप, आपके स्नान के लिए लेप तैयार है।
ये विशेष रूप से उन राजकुमारों के तनाव को मुक्त करने के लिए है जो अपने राजनीतिक चिंताओं के कारण रात भर अपने कक्ष में बिना नींद के दाएं से बाएं, बाएं से दाएं घूमते रहते।
और उन पत्नियों का क्या जो रात भर इस चिंता में डूबी रहती है कि उनके पति क्यों और किस चिंता में। क्या उन्हें उन्हें भी लाभ होता है इस जड़ी बूटी के लेप से? अजब।
आपको दरबार के लिए देरी हो रही होगी।
बस कीजिए कुंवर प्रताप।
तैयार होना है, दरबार जाना है।
कुंवर प्रताप।
एक के बाद एक हर स्तर पे हराती जा रही हैं वे। इस तरह से इस महल में किसी ने हमसे बात नहीं की है, जयवंता जी जाने भी नहीं। और ये कल की आई है जब ते आप हमसे बात क्यों नहीं कर रहे, कुछ बोल क्यों नहीं रहे आप?
पता है, कल सभी दरबारियों और अतिथियों के सामने दाजीराज ने दादा भाई की नहीं हमारी सलाह मानी है।
ये क्या कह रहे हैं आप?
हाँ रानी माँ, सलाह ही नहीं मानी, हमें तो लगता है कि उन्हें हमारी सलाह पसंद भी आई।
सच कह रहे हैं आप? एकलिंग जी का कोटि कोटि धन्यवाद।
बस रानी माँ, अब आप अपने भगवान को धन्यवाद करते करते थक जाएंगी, क्योंकि अब हम दाजीराज को और प्रभावित करने वाले हैं और शीघ्र ही उनके मन से कुंवर प्रताप का स्थान हटाकर स्वयं जमने वाले हैं।
आप यहां क्या कर रहे हैं कुंवर जगमाल?
वो दाजीराज, कल दरबार में आपसे बिना अनुमति लिए बोलने की दृष्टा के लिए हम आपसे क्षमा मांगने आए।
ठीक है, कोई बात नहीं, चाहिए।
दाजीराज, हमें लगता है कि आप अपने शौर्य और साहस के साथ साथ अपनी राजनीतिक समझबूझ के लिए ज्यादा जाने जाते हैं।
कुंवर जगमाल, साफ साफ कहिए क्या कहना चाहते हैं आप?
यही कि ग्वालियर नरेश को शरण देना कुछ ज्यादा ही आदर्शवादी नहीं हो जाएगा? मतलब मुगल सेना कितनी शक्तिशाली है और अभी हमारा उनसे उलझना उचित नहीं रहेगा, क्योंकि सब तो दादा भाई नहीं है ना जो आदर्शों के लिए अपने प्राण भी निछावर कर दे। संभव है ऐसे कितने ही सैनिक होंगे जिनको मात्र आदर्शों के नाम पे इस युद्ध में सम्मिलित होकर अपने प्राण गंवाना उचित ना लगे। दाजीराज, ग्वालियर नरेश को शरण देना, इससे कहीं हमारे सैनिकों के मन में असंतोष पैदा ना हो जाए।
बस कुंवर जगमाल, राजनीतिक प्रश्नों को लेकर अपने मन ही मन में इतनी गहराई से सोचने का आपका ये प्रयास देखकर हमें अच्छा लग रहा है, अति उत्तम। लेकिन रहा प्रश्न इस विषय पर निर्णय लेने का, तो आप हम पर छोड़ दीजिए। हम सभी परिस्थितियों का ध्यान रखते हुए, सबके हितों का ध्यान रखते हुए निर्णय लेंगे।
यही तो चाहते हैं हम दाजीराज कि निर्णय चाहे जो भी हो, लेकिन वो आप लें। ये नहीं होना चाहिए जो दादा भाई आपके लिए।
बस जाइए आप।
महाराणा Uday Singh पधार रहे हैं।
अपना स्थान ग्रहण कीजिए।
आदरणीय ग्वालियर नरेश राम शाह तंवर जी, जब आप जैसा वीर नरेश आपातकालीन स्थिति में विवश होकर राजनीतिक शरण मांगता है तो मेवाड़ के लिए ही नहीं, किसी भी राज्य के लिए गौरव की बात होती है। किंतु हमारा मन मन चाहे जितना भी आपको राजनीतिक शरण देने के लिए उतावला हो, मेवाड़ की सुरक्षा के दृष्टिकोण से यदि हम हम वर्तमान सामरिक एवं राजनीतिक परिस्थितियों का आंकलन करते हैं तो आपको राजनीतिक शरण देने का हमारा यह निर्णय असंभव लगता है।
लगता है प्रताप के साथ साथ हमारा भी आप पर थोड़ा बहुत अधिकार बनने लग गया है ताजीराज।
राणा Uday Singh जी, मेवाड़ के नरेश होने के नाते कोई भी निर्णय लेने से पहले आपका मेवाड़ के हित और मेवाड़ की सुरक्षा का ध्यान करना आप जैसे योग्य राजा को शोभा देता है और इससे हम स्वीकार करते हैं। राजनीति में परिस्थितियां देश, काल और समय अनुसार बनती बिगड़ती रहती है, परंतु हम आशा करते हैं कि हमारी मित्रता की मिठास और विश्वास, ये दोनों चीजें कभी प्रभावित नहीं होंगी।
अवश्य।
राणा जी, हमारी धृष्टता क्षमा, हम आपके निर्णय से सहमत नहीं हैं। शरणागत को निराश करने का निर्णय मुगलों के सामने घुटने टेकने के बराबर, फिर क्या अंतर रह जाएगा राजपूताने के अन्य राज्यों और चित्तौड़। भला हमें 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 क्यों डरना चाहिए? अगर हमें किसी को पनाह देनी है, नहीं है तो हमें देनी चाहिए चाहिए।
कुंवर प्रताप, हम आपके हर तर्क से सहमत होते हुए भी आपसे एक बात कहना चाहेंगे कि हमने यह निर्णय सभी बातें सोच समझ कर विचार विमर्श करके लिया है और हम आपसे भी ये आशा करते हैं कि आप हमारे इस निर्णय से सहमत हो।
किंतु राणा जी,
कुंवर प्रताप, हम निर्णय ले चुके हैं, इसलिए अब इस विषय पर कोई वाद विवाद नहीं। ग्वालियर नरेश राम शाह तंवर जी, हम सच्चे मन से आपके सुरक्षित और उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।
मेवाड़ नरेश की जय हो। हुकुम हुकुम बैराम खान अपने कुछ सिपाहियों के साथ दुर्ग के द्वार पर महल में प्रवेश की आपसे अनुमति मांग रहा है। हुकुम हुकुम बैराम खान अपने कुछ सिपाहियों के साथ दुर्ग के द्वार पर महल में प्रवेश की आपसे अनुमति मांग रहा है।
क्या उसके साथ मुगल सेना भी है?
नहीं हुकुम, उनके साथ कुछ उनके विश्वस्त सैनिक हैं।
उन्हें हमारे सामने लाया जाए।
इसका अर्थ है कि उसे पता चल गया कि हम यहाँ यहाँ।
ग्वालियर नरेश, जब तक प्रताप सिंह यहाँ कोई आपका बाल भी बांका नहीं कर सकता।
आदाब।
जय एकलिंग जी।
ग्वालियर नरेश,
ओहो, तो यहां दुबके बैठे हैं जनाब। बिल्कुल सही निकला हमारा अंदाजा कि सारे राजपुताने में मेवाड़ ही एक ऐसी बहादुर रियासत है जो मुगलों के इस दुश्मन भगोड़े राजा को पनाह दे सकती है। राम शाह तनवर।
बैरम खान, ये हमारे सम्मानित अतिथि हैं, इसलिए जब तक हम ना चाहें आप इनके निकट भी नहीं जा सकते। ये हमारे सम्मानित अतिथि हैं, इसलिए जब तक हम ना चाहें आप इनके निकट भी नहीं जा सकते।
राणा Uday Singh, आपके फर्जंद उम्र में तो यकीनन बड़े हो गए, मगर इनके मिजाज अभी भी वैसे ही बेखौफ और बेपरवाह है।
लोहा चाहे जितना भी तप जाए, उसका आकार बदलता है, उसकी प्रवृत्ति कदापि नहीं बदलती।
राणा Uday Singh, इस शख्स को पनाह देकर आपने जबरदस्त गलती कर दी। इतनी जबरदस्त गलती कि इसकी कीमत मेवाड़ की आने वाली कई नस्लों को चुकानी पड़ सकती है। आपको शायद इल्म ना हो इसलिए बता रहे हैं कि मुगलिया सल्तनत आज दुनिया की सबसे बड़ी और मजबूत सल्तनत है, जिसकी अजमत और जाहो जलाल के आगे सारी दुनिया अदब और एहतराम से अपने सर झुकाती है। आपने मुगल सल्तनत के एक भगोड़े दुश्मन को पनाह देने की गलती की है तो सोच लीजिए कि आपका क्या हश्र हो सकता है। हम मेवाड़ की हस्ती को इस हद तक मिटा कर रख देंगे कि अपने वजूद को बरकरार रखने के लिए आपको मुगल शहंशाह के सामने सर झुका के, घुटने टेक के ताउम्र मुगलिया सल्तनत की वफादारी के साथ खिदमत करने की बाअदब इजाजत मांगनी पड़ेगी, तब कहीं जाकर आपके बचने की कोई सूरत निकल सकती है।
बैरम खान!
आ, बुरी लग गई ना हमारी बात। हमारा एक एक मशवरा है आपको प्रताप, कि आप कभी अपने इस इस खित्ते से बाहर निकलकर दुनिया देख लें, जान लें कि आज आपके राजपूताने के राजपूतों को तो आदत पड़ चुकी है मुगलों की खिदमत करने की। बैरम खान, Uday Singh.